हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे new pattern cloze test सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए, और ये cloze test bank clerk और बैंक po दोनों ही एग्जाम्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। इसमें मैं आपको कुछ बेसिक tricks बताऊंगा कि किस तरीके से आप cloze test को एक्यूरेसी के साथ कम से कम टाइम में सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते हैं इस cloze test को। लेकिन आगे बढ़ने से पहले यहाँ इस adda 247 की टेस्ट सीरीज के बारे में आपको बताना चाहूंगा। यदि आप इसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसका रिक्वेस्ट आप मुझे मेल पर भी कर सकते हैं और डिस्कशन ग्रुप में भी कर सकते हैं। तो वहां पर मैं इसका लिंक आपको भेजूंगा और वहां से इसको इन adda 247 की किसी भी टेस्ट सीरीज को आप डिस्काउंटेड प्राइस पर ले सकते हैं और ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए, ये है एक cloze test और इसमें 10 क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं। एक नए पैटर्न का ये cloze test है और सभी बैंकिंग एग्जाम्स का ऑलमोस्ट ये इंटीग्रल पार्ट है cloze test. ठीक है, बैंक clerk का और बैंक po का सभी एग्जाम्स में ये पूछा जाता है। नॉर्मली ये 5 नंबर का होता है, 5 मार्क्स का होता है, लेकिन कभी-कभी 10 मार्क्स का भी cloze test पूछा जाता है। तो इसको किस तरीके से करना है ये मैं आपको बताऊंगा। देखिए, cloze test को कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए कि आपने 3 या 4 लाइन पढ़ी या शुरू की एक लाइन पढ़ी और आपने इस फिलर को देखा और उसको भरना शुरू कर दिया, क्योंकि उससे cloze test का, cloze test का थीम क्या है या cloze test की टोन क्या है ये हमें पता नहीं पड़ता है। cloze test की थीम बेसिकली होती है कि किस टॉपिक पर वो cloze test बात कर रहा है, और टोन होती है कि cloze test का एक्चुअली cloze test पॉजिटिव है या निगेटिव है। cloze test किसी चीज को क्रिटिसाइज कर रहा है, किसी चीज को एडमायर कर रहा है, वो होती है cloze test की टोन। तो थीम और टोन पता करने के लिए आपको कम से कम, कम से कम 50% cloze test पूरा पढ़ना चाहिए, ठीक है, without looking at the options. उसके बाद cloze test को आपको ट्राई करना चाहिए। जैसे यहां से हम पढ़ते हैं, agriculture has always been celebrated as the primary sector in India. Thanks to the green revolution India is now production India agriculture has been. तो इस पैराग्राफ में किसकी बात हो रही है? एग्रीकल्चर की बात हो रही है, इंडिया का जो प्राइमरी सेक्टर है एग्रीकल्चर उसकी बात हो रही है, ग्रीन रेवोल्यूशन की बात हो रही है, प्रोडक्शन को किस तरीके से बढ़ा सकते हैं ये इसमें बात हो रही है। अब देखिए यहां पर कुछ वर्ड्स देखिए आप, यहां पर एक वर्ड दिया है सेल्फ एड्रेस्ड, एक वर्ड दिया है ग्रोइंग एंड यूजिंग। तो इस, इससे यह पता पड़ता है कि इसका जो टोन है ये पॉजिटिव टोन है। इसमें हम एग्रीकल्चर में क्या टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हो रहे हैं और किस तरीके से प्राइमरी सेक्टर में इंडिया ग्रो कर रहा है उसकी इसमें बात हो रही है। इसमें किसी भी चीज की चीज को क्रिटिसाइज नहीं किया जा रहा है, तो इसलिए इसका जो टोन है वो पॉजिटिव टोन है, ठीक है। और इसकी थीम क्या है? इसकी थीम जो है वो एग्रीकल्चर इन इंडिया है। तो यहां पर देखिए क्या बोला जा रहा है कि agriculture has always been celebrated as the primary sector in India.
इकोनॉमी में तीन सेक्टर होते हैं, प्राइमरी सेक्टर, एक सेकेंडरी सेक्टर और एक टर्सरी सेक्टर। प्राइमरी सेक्टर में हम किसी भी चीज को प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। सेकेंडरी सेक्टर में हम उस चीज को प्रोसेस करते हैं और टर्सरी सेक्टर में हम उस चीज को डिलीवर करते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये तीन मेजर सेक्टर्स में इकोनॉमी को बांटा जाता है, प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और टर्सरी सेक्टर। तो एग्रीकल्चर में हम प्रोड्यूस करते हैं, ग्रेन्स को हम प्रोड्यूस करते हैं, इसलिए इसको, इसको हम प्राइमरी सेक्टर में रखते हैं। तो agriculture has always been celebrated as the primary sector in India thanks to the green revolution. देखिए यहां पर हम क्या बोल रहे हैं, यहां पर हम बोल रहे हैं कि thanks to the green revolution, जो हरित क्रांति आई थी, जो ग्रीन रेवोल्यूशन आया था, उसको हम thanks दे रहे हैं। उसको हम thanks इसलिए है कि यहां पर ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से कुछ कुछ अच्छा हुआ है, ठीक है। Thanks to the green revolution India is now. तो यहां पर इंडिया इज नाउ के बाद जो वर्ड आएगा वो कैसा होगा, निगेटिव होगा या पॉजिटिव होगा? डेफिनेटली पॉजिटिव वर्ड होगा, क्योंकि यहां पर हम बोल रहे हैं कि ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से इंडिया में एक बड़ा चेंज आया है। Thanks to the green revolution India is now. अब यहां पर जो वर्ड आपको दिया है, देखिए ये नए पैटर्न का cloze test है। यदि आपको लगता है कि ये जो वर्ड दिया है एग्जामिनर ने आपको, ये यहां पर परफेक्ट फिट है, तो आपका आंसर क्या होगा फर्स्ट के लिए? आपका आंसर होगा नो चेंज या नो करेक्शन रिक्वायर्ड, ठीक है। लेकिन इसको यदि चेंज करने की जरूरत है तो फिर आपको नीचे का जो ऑप्शन है, जो चार ऑप्शन है, उसमें से एक ऑप्शन यहां पर आपको फिल करना पड़ेगा। तो ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से क्या हुआ है? ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से इंडिया, आ, इंडिया सेल्फ डिपेंडेंट हो गया है या इंडिपेंडेंट हो गया है, ठीक है। तो यहां पर एक्चुअली क्या आएगा, यहां पर अब ऑप्शन देखिए, परफेक्ट अबाउट, रिलाय। देखिए रिलाय का मतलब तो होगा किसी पर निर्भर होना, डिपेंडेंट का मतलब भी होगा किसी पर निर्भर होना, तो ये तो टोटली आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है, ठीक है। ग्रीन रिवॉल्यूशन की वजह से इंडिया इंडिपेंडेंट होगा, डिपेंडेंट नहीं होगा या किसी पर रिलाय नहीं करेगा वो। तो डिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट के लिए जो वर्ड है वो क्या है, वो है सेल्फ सफिशिएंट इन फूड। यहां पर देखिए एक वर्ड, वर्ड को भी चेक कर रहे हैं और प्रपोजिशन को भी चेक कर रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर जैसे ऊपर दिखा है सेल्फ एड्रेस्ड फॉर, तो सेल्फ सफिशिएंट कोई व्यक्ति होता है, सेल्फ सफिशिएंट का मतलब है कि वो इंडिपेंडेंट है, अपने पैरों पर खड़ा है, तो वो किसी, किसी पर्टिकुलर सेक्टर या किसी पर्टिकुलर फील्ड में सेल्फ सफिशिएंट होता है। तो यहां पर हम self sufficient in food production, यहां पर यह सही आंसर होगा, ठीक है। अब देखिए प्रोडक्शन वर्ड भी, यहां पर जो प्रोडक्शन वर्ड दिया है, आ, ये जो प्रोडक्शन वर्ड दिया ये भी फूड के साथ यहां पर मैच कर जाएगा। तो India is now self sufficient in food production, इस तरीके से इसको आपको करना है, ठीक है।
इसके बगल वाले जो वर्ड्स होते हैं, जो जो फिलर यहाँ पर होता है, इसके बगल में प्रपोजिशन कौन सा जाएगा, ठीक है, वो आपको देखना है। मतलब ये जो ऑप्शन है, ये जो फिलर है, इसके लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड के जो एडजॉइनिंग वर्ड्स हैं उनको आपको कनेक्ट करके देखना है। जैसे यहाँ पर हम बता रहे हैं नाउ, यहाँ पर एक कीवर्ड है नाउ और यहाँ पर एक कीवर्ड है सेल्फ एड्रेस्ड। तो ग्रीन रिवोल्यूशन की वजह से हम, ग्रीन रिवोल्यूशन पहले हुआ है और अब, अब हम बोल रहे हैं कि इंडिया इज नाउ. तो ग्रीन रिवोल्यूशन की वजह से इंडिया पर क्या फर्क पड़ेगा? ग्रीन रिवोल्यूशन की वजह से एक रिवोल्यूशन आया है तो उसकी वजह से इंडिया क्या हो गया है, सेल्फ सफिशिएंट हो गया है फूड प्रोडक्शन में, ठीक है। तो इसका राइट हैंड साला, राइट हैंड वाला वर्ड और आपका लेफ्ट हैंड वाला वर्ड आपको देखना है और उससे कनेक्ट करके फिर आपको कॉमन सेंस अप्लाई करना है। सेकेंड, हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं Indian agriculture has been growing and using technology technologically as well. अब देखिए यहां पर देखिए, मैं बताता हूं आपको किस तरीके से इसको करना है। Indian agriculture has been growing, has been के साथ ग्रोइंग, ग्रोइंग आएगा एंड यूजिंग। अब देखिए यूजिंग के बाद क्या वर्ड आएगा, I am using. यदि आप एक सेंटेंस बोलते हैं I am using, तो उस यूजिंग के बाद नॉर्मली आप कौन सा, कौन सा वर्ड लगाएंगे, कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच लगाएंगे, आप नाउन लगाएंगे। I am using a computer, I am using a pen, I am using a book, ठीक है। तो यूजिंग के बाद यहां पर जो रिक्वायरमेंट है वो किस चीज की रिक्वायरमेंट है, नाउन की रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं option India, Indian agriculture has been, has been growing and using. देखिए, देखिए यहां पर टेक्नोलॉजिकली दिया है जो कि एक एडवर्ब है, गलत होगा ये। तो यहां पर रिप्लेसमेंट की जरूरत है और यहां पर आप बोलेंगे India, Indian agriculture has been making technological advancement. तो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट में एडवांसमेंट नाउन है, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यहां पर आपको नाउन चाहिए। Indian agriculture has been making, has been making what, has been making technological advancement, ठीक है, एज वेल। मतलब इंडिया में टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट भी एग्रीकल्चर की फील्ड में होते रहे हैं। Indian agriculture has been, has been के बाद आईएनजी फॉर्म आएगा, तो आईएनजी फॉर्म लगा है मेकिंग, और making what, making advancement. Advancement क्या है यहां पर, नाउन है। एडवांसमेंट को मॉडिफाई कौन सा वर्ड कर रहा है, टेक्नोलॉजिकल। तो टेक्नोलॉजिकल क्या हुआ, एडजेक्टिव है। एडवांसमेंट क्या है, advancement is a noun, technological is a adjective, making is a verb, ठीक है। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा मेकिंग टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट। ये cloze test जो है ये सिंपल cloze test है, इसमें कुछ भी कठिन नहीं है। Indian agriculture has been making technological advancement as well, as well मतलब एज वेल आता है ऑल्सो के लिए। तो Indian agriculture has been making technological advancement as well.
ठीक है, तो ये हो गया आपका सेकंड। अब हम आगे बढ़ते हैं और ऑप्शन नंबर थ्री देखते हैं क्या इसमें पूछा जा रहा है। Does that mean everything is looking bright for Indian agriculture? A superficial analysis of the above points would tempt one to say yes, but देखिए यहां पर हम ये बोला, बोल रहे हैं कि इंडियन एग्रीकल्चर ग्रो कर रहा है और पॉजिटिव, पॉजिटिव तरीके से ग्रो कर रहा है, लेकिन यहां पर देखिए कॉन्ट्रास्ट क्रिएट किया जा रहा है। A superficial analysis of the above points would tempt one to say yes. यदि, यदि ऊपर जो पॉइंट्स दिए हैं उसका एक सुपरफिशियल एनालिसिस किया जाए तो कोई भी व्यक्ति टेम्प्ट हो जाएगा, कोई भी व्यक्ति ये कहने पर मजबूर हो जाएगा कि Indian agriculture is growing quite good. ठीक है, लेकिन यहां पर एक, एक कीवर्ड दिया है बट, बट के थ्रू यहां पर एक कॉन्ट्रास्ट किया, क्रिएट किया जा रहा है, तो यहां पर आपको एक कॉन्ट्रास्टिंग फ्रेज या वर्ड चाहिए। But the study is different हम नहीं बोलेंगे, बट द स्टडी के स्थान पर हम बोलेंगे, तीसरे में ऑप्शन क्या है, तीसरे में हम देख लिए आगे बढ़ेंगे और इसमें हम बोलेंगे but the truth is far from it. देखिए इस फ्रेज में हम क्या बोल रहे हैं कि सच्चाई जो है वो इससे दूर है, यानी यहां पर हम एक कॉन्ट्रास्ट क्रिएट कर रहे हैं इस फ्रेज के द्वारा कि सच्चाई जो है वो इस चीज से दूर है कि इंडिया में टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हो रहे हैं in the field of agriculture. So here indirectly you are creating a kind of contrast. Truth is far from it, मतलब सच्चाई इससे दूर है। ठीक है, तो ये जो फ्रेज है ये यहां पर एक परफेक्ट, परफेक्ट फिट है। But the truth is far from it, the reality is, देखिए यहां पर भी आगे एक वर्ड दिया है द रियलिटी इज। ठीक है, तो रियल और ट्रू सेम चीजें होती हैं, तो इसलिए यहां पर आगे एक्सटेंड किया गया है the reality is that Indian farmers have to face extreme poverty and financial crisis. Reality ये है कि भारत के जो किसान हैं, इंडियन फार्मर्स जो हैं, they have to face extreme poverty, उनको बहुत गरीबी झेलनी पड़ती है और फाइनेंशियल, फाइनेंशियल क्राइसिस झेलनी पड़ती है, विच इज, अब देखिए यहां पर, यहां पर क्या है, विच इज, मतलब ये जो फैक्ट है, अ, कि एक्सट्रीम पॉवर्टी और फाइनेंशियल क्राइसिस, ठीक है, इसका रिजल्ट क्या है, इसका रिजल्ट ये है सुसाइड्स कर लेते हैं किसान जो है वो सुसाइड कर लेते हैं। अब यहां पर आपको क्या वर्ड चाहिए, विच इज दिया है यहां पर, तो यहां पर आपको एक कंटिन्यूस टेंस में एक वर्ड चाहिए, तो विच इज सुसाइड। सुसाइड कौन लोग करता है, किसान करते हैं। किसान के लिए प्रोनाउन क्या है, देम है, तो यहां पर हम बोलेंगे, और आईएनजी फॉर्म का वर्ड चाहिए क्योंकि इज लगा हुआ है, तो यहां पर आप बोलेंगे which is driving them to suicide.
ठीक है, यहाँ पर आप सिंपल टेंस में भी बोल सकते हैं विच ड्राइव्स देम, ठीक है, which drive them to suicide, ऐसे भी आप बोल सकते हैं, लेकिन ऐसा कोई ऑप्शन इसमें नहीं है। प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस का ही एक ऑप्शन है इसमें। तो which is driving them to suicide, तो यहाँ पर ऑप्शन, आपका आंसर क्या होगा? आपका आंसर होगा यहाँ पर first, which is driving them, मतलब जो उनको खींच रहा है सुसाइड करने के लिए, जो उनको मजबूर कर रहा है सुसाइड करने के लिए। मजबूर कौन सी चीज कर रही है? एक्सट्रीम पॉवर्टी और financial crisis. What are the grave adversities that drive the farmers to commit suicide? यहां पर भी यदि आप आगे बढ़ें तो यहां पर भी एक वर्ड आया है ड्राइव, ठीक है। What are the grave adversity? Grave means very serious, adversity मतलब विपत्ति या मिसफॉर्चून। तो एडवर्सिटीज क्या है? एडवर्सिटीज नाउन है। ग्रेव क्या है? ग्रेव एक एडजेक्टिव है। विपत्ति जो है वो कैसी विपत्ति है? सिंपल विपत्ति नहीं है। They are the serious adversities, they are the grave adversities, ठीक है। तो ग्रेव क्या हुआ यहां पर? एक एडजेक्टिव हुआ। एडवर्सिटीज क्या हुआ यहां पर? नाउन हुआ, ठीक है। तो इस तरीके से एनालिसिस आप करा करो, जब आप पढ़ा करो, कोई भी, कोई भी पैराग्राफ आप पढ़ रहे हैं, आ, हिंदू का आर्टिकल पढ़ रहे हैं, तो इस तरीके से एनालिसिस जरूरी रहता है। What are the grave adversities that drive the farmers to commit suicide? Suicide एक नाउन है, सुसाइड के साथ हम कमिट वर्ड लगाते हैं, हम do word नहीं लगाते, इसको भी आप ध्यान रखिए, ठीक है। तो ऐसी कौन सी मुसीबत आ जाती है, ऐसी कौन सी ग्रेव एडवर्सिटीज होती हैं जो फार्मर्स को सुसाइड कमिट करने पर मजबूर करती हैं। At a time when the Indian economy is to take on the world, यहां पर एक वर्ड दिया है to take on the world. Take on the world होता, टेक ऑन का मतलब होता है किसी चीज का सामना करना, ठीक है। तो यहां पर सामना करने से रिलेटेड एक वर्ड आपको चाहिए। थॉट ऑफ एलिवेटिंग अप, इसमें देखते हैं क्या आएगा। Indian agriculture is at a time when the Indian economy is, तो इसके साथ आपको यहां पर, यहां पर आपको चाहिए, uh, thought of, imagine of, suppose to be gearing up, क्या होगा इसमें ऑप्शन? इसमें आप, आपसा, आपका आंसर होगा C. At a time, uh, at a time when the Indian economy is suppose to be gearing up, suppose to be gearing up to take on the world. Gear up मतलब तैयार होना। तैयार होना किसके लिए तैयार हो रहा है इंडियन एग्रीकल्चर? पूरे संसार का, पूरे वर्ल्ड का सामना करने के लिए। At a time when India is suppose to be gearing up to take on the world, ठीक है। इसके बाद हम पढ़ते हैं आगे सिक्स में देखते हैं Indian agriculture is, Indian agriculture is dominantly about the nature.
Dominantly about the nature. देखिए ये हम सभी लोगों को पता है कि इंडियन एग्रीकल्चर जो है वो मानसून, मानसून ओरिएंटेड है, वो मानसून पर डिपेंड रहता है। ठीक है, मानसून अच्छा हुआ तो फसल अच्छी होगी, मानसून खराब हुआ तो फसल खराब हो जाएगी। तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं Indian agriculture is predominantly dependent on, dominantly about नहीं बोलेंगे, इंडियन एग्रीकल्चर इज मुख्य रूप से, प्रीडोमिनेंटली मतलब मुख्य रूप से, predominantly dependent on, predominantly dependent on nature, nature पर निर्भर है। Irrigation facilities that are currently available do not cover the entire cultivable land. Irrigation facilities जो अवेलेबल हैं, जो सिंचाई व्यवस्थाएँ अवेलेबल हैं गवर्नमेंट की तरफ से, वो पूरे कल्टीवेबल जो लैंड है, कल्टीवेबल लैंड मतलब अरेबल लैंड, जिस लैंड पर आप कल्टीवेशन कर सकते हैं, ठीक है, जो बैरन नहीं है, जो अरेबल लैंड है, that are currently available do not cover the entire cultivable land. If the farmers are at the for timely water for their crops, यहाँ पर क्या आएगा, if the Indian farmers are at the, देखिए एक फ्रेज होता है, एक इडियोमेटिक एक्सप्रेशन होता है जिसको हम बोलते हैं at the mercy of, at the mercy of, at the mercy of का मतलब होता है किसी की दया पर निर्भर होना, किसी की दया पर निर्भर होना। तो if the farmers are at the, यहाँ पर एक कीवर्ड है एट the, तो एट the के साथ केवल मर्सी वर्ड ही जा सकता है क्योंकि ये फ्रेज होता है एक। इफ द फार्मर्स आर, तो इसमें आपका आंसर क्या होगा, इसमें आंसर होगा आपका second. If the farmers are at the mercy of, at the mercy of monsoon for timely water, मतलब इंडियन फार्मर जो है, इंडिया का जो एग्रीकल्चर है वो मानसून की जो बारिश होती है या मानसून की जो व्यवस्था होती है उस पर वो निर्भर रहता है। For timely water for their crops, क्योंकि बहुत सारे किसान ऐसे हैं, बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहाँ पर सिंचाई व्यवस्थाएँ नहीं है और मानसून का जो पानी होता है उससे जो सिंचाई होती है उसी पर वो निर्भर होते हैं। If the farmers are at the mercy of monsoon for timely water for their crops, they are at the mercy of the government for, बिल्कुल सही है ये, they are at the mercy of the government for alternative irrigation facility. ठीक है, यदि, यदि किसी किसान को मानसून का पानी नहीं मिलता है तो वो सिंचाई के लिए गवर्नमेंट के द्वारा जो प्रोवाइडेड की जा रही है जो व्यवस्था उस पर वो निर्भर होगा। तो they are at the mercy of the government for alternative irrigation facility. Alternative का मतलब होता है ऑप्शनल, ठीक है, और यहाँ पर जो ऑप्शन में दिए ऑल्टरनेटिंग, ऑल्टरनेटिंग की स्पेलिंग ये गलत हो गई है, कोई बात नहीं। ऑल्टरनेटिंग, ऑल्टरनेशन, इरिगेशन, देखिए यहाँ पर ऑल्टरनेटिंग का मतलब क्या होता है? ऑल्टरनेटिंग का मतलब होता है बार बार बदलना। जैसे एसी करंट के बारे में आपने सुना होगा, जिसको हम बोलते हैं ऑल्टरनेटिंग करंट, ठीक है। तो ऑल्टरनेट का मतलब होता है पहले ए फिर बी फिर ए फिर बी फिर ए फिर बी, इस तरीके से बदलना किसी चीज का। लेकिन यहाँ पर आपको ऑल्टरनेटिंग वर्ड नहीं चाहिए, यहाँ पर आपको वर्ड क्या चाहिए? ऑल्टरनेटिव। क्योंकि मानसून की यदि फैसिलिटी नहीं मिल पा रही है तो obviously the farmers are dependent on the alternative irrigation facility provided by the government. So यहाँ पर the correct word is alternative irrigation facility. तो, तो आपका आंसर जो होगा क्वेश्चन नंबर 8 का वो होगा no change, because the change given is, because the option given is already correct, so you don't have to make any changes here. तो ऑल्टरनेटिंग आप नहीं बोलेंगे, आप बोलेंगे alternative irrigation facility, that is already correct. Okay, any failure of nature directly affect the, nature का कोई भी फेलियर किस चीज को अफेक्ट करता है? Directly failure the, directly failure the, यहाँ पर हम देखते हैं directly, directly affect the right of the farmers, fortune of the farmers, decision of the farmers, nature of the farmers. ठीक है, तो एनी फेलियर ऑफ नेचर, यदि नेचर फेल होता है, यदि मानसून सही नहीं आता है तो उसकी जो फसल है वो खराब हो जाती है और उससे आगे का उसका जो, उसका जो फाइनेंशियल स्टेटस है या फाइनेंशियल जो उसकी पोजीशन है वो पूरी तरीके से बिगड़ जाती है, क्योंकि उसकी इनकम नहीं आती है। ठीक है, तो यहाँ पर जो करेक्ट वर्ड होगा वो होगा फॉर्चून्स ऑफ द फार्मर्स, क्योंकि उसके पास पैसा नहीं आ पाता है, तो फॉर्चून्स ऑफ द फार्मर्स <coughs> यहाँ पर सही होगा। Secondly, Indian agriculture is largely an unorganised sector. India का जो एग्रीकल्चर है वो पूरी तरीके से अनऑर्गेनाइज्ड है। ठीक है, unorganised sector, there is no, there is no what, इसमें देखते हैं intellectual cultivation, thoughtful cultivation, true approach, systematic planning in cultivation. तो यहाँ पर जो सबसे अप्रोप्रिएट वर्ड है वो है, देखिए इंटेलेक्चुअल कल्टीवेशन जैसा कोई वर्ड नहीं होता, थॉटफुल कल्टीवेशन ये कोई फिलोसफी नहीं है, ट्रू अप्रोच नहीं होता। हाँ, सिस्टमेटिक प्लानिंग इन कल्टीवेशन आप बोल सकते हैं, क्योंकि जो एग्रीकल्चर जो सेक्टर है वो अनऑर्गेनाइज्ड है, इसलिए उसमें कोई there is no systematic planning in cultivation, तो यहाँ पर आप ये बोल सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आंसर होगा आपका डी। तो इस तरीके से इस cloze test में मैंने 10 ऑप्शन को फिल करके आपको बताया है और होपफुली ये काफी यूजफुल रहेगा आपके लिए। बैंक po और बैंक clerk एग्जाम में इस तरह के cloze test पूछे जाते हैं, तो आपको कॉमन सेंस और लॉजिक को अप्लाई करना है, थीम को पकड़ना है, टोन को पकड़ना है। जो ऑप्शन होता है उसके राइट हैंड साइड वाला वर्ड और लेफ्ट हैंड साइड वाले वर्ड को कनेक्ट करके उन ऑप्शंस को देखना है, उसके बाद ऑप्शंस को आपको करना है। तो इस ऐसे आप करेंगे तो आसानी से एक्यूरेसी के साथ किसी भी cloze test को आप कर पाएँगे।
कोई भी फीडबैक इस वीडियो क्लास के रिगार्डिंग आप देना चाहते हैं तो इन नंबर्स पर और इन ईमेल आईडी पर आप दे सकते हैं। तो इस इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.